हेलो दोस्तों, welcome back. आप देख रहे हैं Coffee With Sumeet Jain. दोस्तों, रोज़ की तरह आज भी सात आठ खबरें सारी BHARAT से और सारी एक से एक ज़बरदस्त, और आपका सीना भी चौड़ा हो जाएगा। और एक खबर सऊदी अरेबिया से। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला जो आपने थंबनेल भी देखा अभी आज कि BHARAT में डायनासोर मिला है, वो भी JAISALMER में, दुनिया का सबसे पुराना और वेजिटेरियन। अब भाई BHARAT में डायनासोर मिलेगा तो वेजिटेरियन ही मिलेगा ना, यहाँ पे तो दुष्ट रहते नहीं है जो नॉन वेज खाने वाले हैं। मैं क्यों एक्साइटेड था इसको देखकर? देखिए, हम जानते हैं कि BHARAT की जो संस्कृति है, BHARAT की जो सभ्यता है, उस दुनिया में सबसे पुरानी है। और पुराने टाइम पर नॉनवेज का कोई काम था ही नहीं। और अब डायनासोर उस टाइम पे जो डायनासोर थे वो भी वेजिटेरियन थे, तो ये भी प्रूव हो गया कि ये देवी देवताओं की जगह है। यहाँ पर जो जानवर थे पुराने वो भी वेजिटेरियन ही थे। और ये तो बाद में ऐसा ऐसा करके डाइल्यूशन हो गया इसका, तभी हम आज की डेट में दुख भोग रहे हैं। ठीक है ना, आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ। ये हो गया डायनासोर की बात। अब दूसरी खबर, चाइना में एक न्यूज़ आया कि इंडिया ने हमारे लैपटॉप, मोबाइल ये सब कुछ बंद कर दिया है। उसका रीज़न है क्योंकि इंडिया की औकात नहीं है हमारी इंडस्ट्री के सामने खड़े होने की। ये न्यूज़ चाइना में आई है। तो मैंने इसके ऊपर देखा कि क्यों बोल रहे हैं सर, तो देखा कि इन्होंने एक, एक आइडिया होता है कि आपके पास कंपेरेटिवनेस कितनी है, भी अगर आप कोई चीज़ बनाते हैं आप कितना कंपेरेटिव वे से, कितने सस्ते में, कितनी बेटर टेक्नोलॉजी आप बना सकते हैं। उस पर एक डाटा आया कि चाइना बहुत आगे है, हम ज़ीरो पर हैं ऑलमोस्ट, ये चार्ट आप देख सकते हैं। और वियतनाम जो गैप आ रहा है, वियतनाम अपनी टेक्नोलॉजीज़ को बढ़ा रहा है, मैन्युफैक्चरिंग बेस को बनाना है, बढ़ा रहा है, इसलिए उनकी कंपेटिटिवनेस ज़्यादा है। ज़्यादातर आपको प्रोडक्ट्स अभी वेट, मेड इन वियतनाम भी दिखते हैं, मेड इन BHARAT अभी है ही नहीं। इसलिए हमने, जिसको बोलते हैं थोड़ा सा इनसे ईर्ष्या करके, because of our ईर्ष्या, हमने इनकी इंपोर्ट्स को बंद कर दिया। हिंदुस्तान हमारे सामने कहीं भी खड़ा नहीं है। और चिंगियो, मैं तुम्हें बताता हूँ एक चीज़, ये BHARAT है। मोदी जी ने जब कोई स्टेप ले लिया ना तो छः महीने लगेंगे, ये सारी इंडस्ट्री हम खड़ी कर लेंगे अपनी। यही खासियत है हमारी। ड्रोन में हमने देखा, प्लेन की टेक्नोलॉजी में हमने देखा, हमने हर चीज़ में देख लिया। और मोदी जी ने एक काम और कर दिया है आज दोस्तों, उन्होंने बोल दिया, पहले तो उन्होंने अपना वो जो मोबाइल थे उसके अंदर और लैपटॉप्स के अंदर उन्होंने बोला कि हम अपना ही एंटीवायरस लगाएंगे, ऑपरेटिव सिस्टम लगाएंगे।
अब लैपटॉप के अंदर भी उन्होंने बोल दिया कि जो इवन जो ब्राउज़र है, जैसे गूगल है, फायरफॉक्स हम यूज़ करते हैं, ये नहीं चलेगा, ये भी मेड इन BHARAT चाहिए। उन्होंने बच्चों को बोला कि भाई आप शुरू करो, वी आर विद यू, जो भी इस कंपटीशन को जीतेगा उसे तीन साढ़े तीन करोड़ रुपए दिया जाएगा एज अ अवार्ड। और मुझे पता है इस चीज़ का कि जो BHARAT के IT के लोग हैं, जो BHARAT के बच्चे हैं जो IT में आज की डेट में, उन्होंने दो तीन महीने में बना देना है। गूगल को लगे होंगे बीस साल, इन्होंने दो महीने में बना के देना है। मोदी जी ले लो, हमने बना दिया, पैसे इधर रखो और आप बताओ अगला क्या काम करना है। दैट मीन्स लैपटॉप्स हम खुद बनाएंगे, मोबाइल हम खुद बनाएंगे, उसके अंदर ऑपरेटिव सिस्टम, एंटीवायरस, ये सब कुछ भी हम अपना बनाएंगे। सॉरी, मैंने बोल दिया आपको ऑपरेटिव सिस्टम मोबाइल में वो हमारा बना हुआ है, लेकिन अभी हमने लॉन्च नहीं किया उसको प्रॉपरली। जब हमारे मोबाइल शुरू हो जाएंगे तो हम करेंगे। हमने विंडोज़ को रिप्लेस किया दो तीन दिन पहले कि हम अपना विंडोज़ लगाएंगे, क्योंकि हमने विंडो बंद कर दी सबकी। और दूसरा, अब हमने इवन अपना जो ब्राउज़र है, गूगल है, जिसमें हम सर्च करते हैं सर्च इंजन्स को, वो भी अपना होगा। दोस्तों ये क्यों ज़रूरी है? अब देखिए चाइना के अंदर, मैं कल भी बताया आपको कि चाइना में भी जो ब्राउज़र है इनका अपना है, तो उससे क्या होता है कि आप हर चीज़ को अपने हिसाब से दिखा सकते हो। एंड सेकेंडली उसके ऊपर एडवर्टाइजमेंट्स लगती हैं, पैसे कमाए जाते हैं, ये सारे डॉलर्स बाहर जा रहे हैं, वो सारा पैसा रुक जाएगा। अब मैं क्यों बोल रहा हूँ इस चीज़ को? आपको याद है कि हमने रशिया से तेल खरीदना शुरू किया था, दो साल एक साल हो गया हमें, हमने दुनिया का तेल निकाल दिया वहाँ से तेल ले लेकर। अब उसका फ़ायदा क्या हुआ? चालीस बिलियन डॉलर हमारे पास पड़े हैं। दैट मीन्स हमने एक भी रुपया दिया नहीं है, हमने एक भी डॉलर नहीं दिया, वो सारा रुपी में ट्रेड किया। अब रशिया रुपी लेके तो रशिया जा नहीं सकता, वो सारा का सारा पैसा हिंदुस्तान में ही पड़ा है और रशिया को समझ नहीं आ रही उसका क्या करे। तो रशिया मरता ना क्या करता, उसने बोला कि चलो एक जो गवर्नमेंट अपने ट्रेजरी बिल्स को इशू करती है शॉर्ट टर्म, जिसको हम एफडीआर बोल देते हैं एक तरह से, वो उन्होंने रशिया ने वो पैसे को एफडी में रख दिया ताकि एटलीस्ट कुछ तो इंटरेस्ट आएगा। अब वो पैसा इंडियन बैंक्स के पास पड़ा हुआ है, हम जैसे मर्जी उसको यूज़ कर सकते हैं, रशिया उसको लेके जा नहीं सकता। इसको बोलते हैं स्ट्रेटजी कि जब हमारे पास अपनी चीज़ में हम ट्रेड करेंगे वो सारा पैसा हमारे पास रहेगा, उसको हम और घुमा सकते हैं। इसको बोलते हैं गुजराती दिमाग, जो ये हार्वर्ड से पढ़े हुए और कई तो क्या अपने आप को क्लेम भी करते हैं कि हमने ऑक्सफोर्ड में स्टडी किया है, लेकिन वहाँ पे कुछ सूंघ कर आए थे और आज तक उनका दिमाग ठीक हुआ नहीं है। तो ये बात होगी ट्रेड की, ये हो गया तमाचा चाइना को ऑन देयर कंप्यूटर्स, जो इनको बड़ा है ना, बड़ा ये गर्व करते हैं कि हमारे सामने तुम खड़े नहीं हो सकते। आप छः महीने वेट करो चाइनीज़, आप देखना हिंदुस्तान करता क्या है। विंडो हमने बंद कर दी अमेरिका की, अब तुम्हारी दाल बाटी बंद करेंगे हम लोग।
अब एक अगली चीज़, आपको याद है कि जो लिथियम आयन बैटरीज़ हैं, जो हमारे गाड़ियों में जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं, बाइक्स हैं, गाड़ियां हैं, उसके अंदर ये लगती है। एक्साइड ने अब जो एक्साइड जो बैटरी बनाने वाली कंपनी, उन्होंने अनाउंस किया कि हम ये फैक्ट्री BHARAT में ही बना रहे हैं, हम चाइना से इंपोर्ट नहीं करेंगे। वो 6000 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और अगले साल तक उसकी प्रोडक्शन भी आनी शुरू हो जाएगी। That means made in BHARAT batteries, वो भी लिथियम आयन की, जिससे कि हमारी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स चलेंगे, वो BHARAT में बनेंगे। यस, उसमें जो जॉइंट वेंचर है वो एक चाइना की बहुत बड़ी कंपनी है जो लिथियम आयन बैटरीज बनाती है, उसके साथ जॉइंट वेंचर है। मैं हमेशा बोलता हूँ कि इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन सी कंट्री की वो कंपनी है जिसके साथ आप जॉइंट वेंचर करते हैं। अब चाइना ने भी अगर तरक्की करी है, इन्होंने अमेरिकन कंपनीज, यूरोपियन कंपनीज के साथ जॉइंट वेंचर किया और सारी दुनिया का माल बना बना के वहाँ से भेजा। हमें भी कोई दिक्कत नहीं जहाँ पर हमारा सिक्योरिटी रिस्क ना हो। जैसे कि इन्होंने बोला कि हमारे जो स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स हैं उसकी जो स्टोरेज फैसिलिटीज़ है ऑयल की, उसको बनाने के लिए चाइना ने बोला कि हम आपको बना के देंगे, नहीं देंगे, we will not give that. या हमारे कोई आर्म्स एंड अम्यूनिशंस हैं, फाइटर प्लेन्स हैं, ऐसी कोई चीज़ें हैं या ड्रोन है, इन सबको हमने बैन कर दिया। But lithium ion batteries, it's a very good move कि हमने BHARAT में बनाने की सोची है जॉइंट वेंचर के अंदर, और ये एक गेम चेंजर होगा क्योंकि हमारी जो गाड़ियां हैं वो और सस्ती हो जाएंगी and it is good for our country also, pollution कम होगा। सो दोस्तों, जो चाइना की जो अकड़ है ना कि लिथियम आयन बैटरी तो आपको हमसे ही लेनी पड़ेगी, ख़त्म, अगले साल से हम खुद बनाएंगे। आ, एक और हम जो मेजर इनसे इंपोर्ट करते थे वो था आईपी, जो लगता है मेडिसिन के अंदर। वो भी मैंने आपको एक वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि हमने वो भी हिंदुस्तान में बनाना शुरू कर दिया एंड ऑलमोस्ट 49 आईपीज ऐसे हैं जो अगले साल से हिंदुस्तान में बनेंगे। मेजर इंपोर्ट हमारी 20 बिलियन डॉलर की इंपोर्ट तो सिर्फ आईपी की होती है, बंद। It is going to be made in BHARAT. अब एक चीज़ रह गई है, वो है हैवी इंडस्ट्रीज़, जो मशीनरी होम वगैरह हम लोग इनसे इंपोर्ट करते हैं, आहिस्ता आहिस्ता उसको भी हमने BHARAT पे बनाना शुरू कर रहे हैं and we are working on it. Let's see कब तक होगा। ये भी बहुत बड़ा एक जो है, मुझे बहुत मालूम है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मैंने रिप्रेजेंटेशन दिया है गवर्नमेंट को कि भाई हमारी तीन चीज़ें हैं जो हम इंपोर्ट करते हैं चाइना से। आईपी आपने शुरू कर दिया, अब दूसरा टारगेट आप हैवी इंडस्ट्रीज़ को करिए, जैसे कंस्ट्रक्शन की मशीन्स हैं और बड़ी मशीन्स हैं जो हम चाइना से ख़रीदते हैं, हिंदुस्तान में उसका इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। बड़े आसानी से हम लोग जर्मन कंपनीज के साथ जॉइंट वेंचर करके हम लोग वो टेक्नोलॉजीज़ को BHARAT में लेके आ सकते हैं। चाइना ने भी यही किया है, ये तो कॉपी मास्टर है, तो हम भी ये काम कर सकते हैं। Let's see government उसके ऊपर काम करती है या नहीं करती।
दोस्तों, अगली खबर है चाइना से और हिंदुस्तान से। वो क्या खबर है कि हिंदुस्तान ने अभी जो डी डॉलराइजेशन का काम चल रहा है कि हम डॉलर से दूर जाना चाहते हैं, दुनिया भी डॉलर से दूर जा रही है, हमने बहुत ज़्यादा गोल्ड पिछले कई महीनों में ख़रीदा है, हमारे रिजर्व्स भी सात सौ सात सौ अस्सी टन के पास पहुंच गए हैं। चाइना ने भी डॉलर को छोड़कर गोल्ड खरीदना शुरू कर दिया और इनके रिजर्व्स भी 2000 या 2100 टन को क्रॉस कर गए हैं। हमारा इनके साथ गैप बहुत ज़्यादा है, बट दूसरा जो गैप है वो है हमारे फॉरेन रिजर्व का। हमारे फॉरेन रिजर्व आज की डेट में अबाउट 600 बिलियन डॉलर के हैं। चाइना के पास, जबकि हम ये बोलते हैं कि चाइना डूबने वाला है, कल को बंद हो जाएगा, इसके टुकड़े हो जाएंगे, उसके बावजूद इनके जो रिजर्व्स हैं वो तीन ट्रिलियन से three point two trillion dollars के हो गए हैं। ये है मंदी के बाद ये हालत है। क्यों? ऑलरेडी आहिस्ता आहिस्ता ये पिकअप कर रहे हैं, लेकिन ये डॉलर से दूर होकर अपने रिजर्व्स को गोल्ड में कन्वर्ट कर रहे हैं। रीज़न बीइंग, जैसे जैसे डी डॉलराइजेशन होगा, हम चाइना चाहता है कि एक पैरेलल करेंसी खड़ी की जाए और that should be backed by some commodities. जैसे सऊदी अरेबिया होगा तो वो बोलेगा मेरे पास तेल है, तेल की बैकिंग है पीछे, तो उसके सपोर्ट से मेरी करेंसी का इतना वैल्यू हो गया। Bharat भी गोल्ड को इंक्रीज़ कर रहा है, चाइना भी गोल्ड को इंक्रीज़ कर रहा है। तो ये तो बात होगी फॉरेन ट्रेड की। अब आते हैं सऊदी अरेबिया के ऊपर, जो उन्होंने मास्टर स्ट्रोक खेला, खेला है कि यूएसए को ये नहीं समझ आ रहा कि मैं खाऊं कहाँ से और करूं कहाँ से। रीज़न क्या है? सऊदी अरेबिया ने एक ऐसा कार्ड खेला, उन्होंने बोला अमेरिका को let's negotiate, negotiate करते हैं पैलेस्टाइन के ऊपर। आप मुझे पैलेस्टीन, जो हम हमारी डिमांड है कि इसराइल के पास पैलेस्टीन को एक दर्जा दिया जाए, एक कंट्री या स्टेट बनाया जाए, पहली बात। उसके बदले आपको क्या चाहिए, मैं आपको देने को तैयार हूँ। तो यूएसए ने बोला आपको क्या चाहिए, आप हमें क्या दे सकते हैं? तो सऊदी अरेबिया ने बोला आप चाहते हो कि मैं चाइना से दूर हो जाऊं, मैं रेडी हूं, चाइना को मैं लात मारता हूं, मुझे चाइना की ज़रूरत नहीं है। और दूसरा काम मैं जो करूंगा वो है इसराइल को मैं रिकॉग्नाइज़ कर लूँगा। अगर ये झगड़ा ख़त्म हो जाए पैलेस्टीन इसराइल का, आप इसराइल को रिकॉग्नाइज़ कीजिए, मैं चाइना को लात मार के इसराइल को रिकॉग्नाइज़ करूंगा और अपने टाइज़ को नॉर्मल कर दूंगा जैसे मैंने ईरान के साथ किए हैं। आप सोच के देखिए मोहम्मद बिन सलमान को क्या हो गया है। ये उम्मा का लीडर, ये इतनी देर से, अ, सारी दुनिया में इनको था कि हम जिहाद फैलाएं, हम मदरसे खोलें, और ये इतना ओपन हो गए हैं अभी कि ये सुलह कर रहे हैं सबके साथ, सारे लड़ाई झगड़े ख़त्म कर रहे हैं। सिर्फ एक ही एम है कि हमारा देश तरक्की करे। दोस्तों यही होता है जियोपॉलिटिक्स में कि कुछ देना और कुछ लेना। और ज़िंदगी के अंदर भी मैं अपने देश में भी देखता हूँ कि जो लोग बोलते हैं कि हमने ये गज़वे हिंद करना है, हमने आपको जी-, हिंदुओं को जीने नहीं देना, हिंदू भी जिस दिन शुरू हो गया, आपने आरएसएस की जो वीडियो मैंने देखी आपने आज सुबह मैंने पोस्ट करी थी, उन्होंने एक ही बात बोली कि हम एक ही चीज़ बोलते हैं कि हिंदुस्तान को ऊपर लेके जाना, हमारा कोई और मकसद ही नहीं है। हिंदू हमेशा तरक्की की बात करेगा, जो बाकी के लोग हैं वो कहते हैं कि हमने आपके ऊपर फतेह करनी है। इस ये तो सऊदी अरेबिया भी समझ गया कि भैया इसमें कुछ नहीं पड़ा, इसमें हमारे देश का ही नुकसान है, इससे बाहर निकल के हम तरक्की की बात करें। जिस दिन हमारे देश में ये जो डिवाइड करने की बातें करते हैं, अपोजिशन हो गया, मुसलमान हो गए, क्रिश्चियन हो गए, जिस दिन ये अपने आप को Bharat का पार्ट मानने लग जाएंगे, हमारे देश में भी तरक्की आ जाएगी। अब तो भैया आपको समझ आना चाहिए कि आपका लीडर ही चेंज हो गया है, आप भी चेंज हो जाओ। दोस्तों ये चीज़ों को आप लाइक करें, शेयर करें। मैं ऐसे ऐसे चीज़ें निकाल के लेके आता हूँ जो आपका मीडिया वहाँ पर दिखाता भी नहीं है। ये बिका हुआ मीडिया ये कभी नहीं दिखाएगा, क्योंकि ये Bharat की पावर को दिखाता है आपको। सो शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड और भी बताएं मुझे आप और क्या देखना चाहते हैं, क्या सुनना चाहते हैं। I will make videos specially for you. मेरे पास काफ़ी रिक्वेस्ट हैं चीज़ों की, मैं हर हर जो चीज़ आपकी उसको मैंने नोट किया हुआ है। जैसे जैसे मेरे पास पूरा कंटेंट आएगा I will create videos for you. Thank you so much. जय हिंद।